जब किसी राज्य का विधानसभा चुनाव होता है या फिर देश का लोकसभा चुनाव होता है तो खूब हो हल्ला होता है, बयानबाजी होती है, नारेबाजी होती है, रैलियां होती है, नेता भी सड़क पर उतरकर जनता के सामने आते हैं और खुद के लिए वोट मांगते हैं। राज्यसभा के चुनाव होते हैं तो आम जनता नहीं, लेकिन विधायक और उनकी पार्टियां जी तोड़ मेहनत करती हैं। इसमें थोड़ा बहुत हमें ड्रामा और रिजॉर्ट politics भी देखने को मिल जाता है। लेकिन जब बात राष्ट्रपति चुनाव की होती है तो अपेक्षाकृत शांति होती है। देश के सर्वोच्च पद के लिए होने वाले चुनाव, देश के प्रथम नागरिक के लिए होने वाले चुनाव में राजनीति तो होती है, लेकिन अंदर खाने कई बार ये चुनाव एक तरफा हो जाता है और जीतने वाले प्रत्याशी के सामने हारने वाले की वोटिंग की गिनती ही मायने नहीं रखती है। तो कई बार राजनीति ऐसे मोड़ पर खड़े हो जाती है जहां सत्ता पक्ष और विपक्ष का भेद मिट जाता है और सब मिलकर देश का राष्ट्रपति चुनते हैं। आज बात करेंगे कुछ ऐसे ही राष्ट्रपति की जिन्होंने या तो चुनाव में एक तरफा जीत मिली या फिर उन्हें सत्ता पक्ष के साथ ही विपक्ष का भी साथ मिला। नमस्कार, मैं हूं आशी और आप देख रहे हैं Uncut. एक तरफा जीतने वाले प्रत्याशियों में सबसे पहला नाम आता है देश के पहले राष्ट्रपति Rajendra Prasad का, जिन्हें 1952 में हुए पहले राष्ट्रपति चुनाव में पांच लाख सात हजार चार सौ वोट्स मिले थे। हालांकि रोहतक के किसान नेता चौधरी हरिराम Rajendra Prasad को निर्विरोध जीतना नहीं देना चाहते थे, तो वो भी चुनाव में आकर खड़े हो गए, लेकिन उन्हें महज एक हजार नौ सौ चौवन वोट्स मिले थे। और उसके बाद के टी शाह, जो कि इंडियन इकोनॉमिस्ट और एडवोकेट थे, उन्हें वाम दलों ने मैदान में उतारा था। शाह को बानवे हजार आठ सौ सत्ताईस वोट मिले थे। इनके अलावा और दो प्रत्याशी थे, लक्ष्मण गणेश और कृष्ण कुमार चैटर्जी, जिन्हें दो हजार छह सौ बहत्तर और पांच सौ तिरपन वोट्स मिले। और इसी तरीके से Rajendra Prasad एक तरफा चुनाव जीत करके हमारे देश के पहले राष्ट्रपति बने। लेकिन Rajendra Prasad की एक तरफा जीत की कहानी यहीं आकर के नहीं रुकती। इसके बाद 1957 में जब Rajendra Prasad का कार्यकाल खत्म हुआ, तब फिर से congress ने उन्हें राष्ट्रपति चुनाव के लिए मैदान में उतार दिया था। तब उन्हें four lakh fifty nine thousand six ninety eight votes मिले। उनके खिलाफ चुनाव लड़ने वालों में 2000 वोट पाने वाले नागेंद्र नारायण दास और 2672 वोट पाने वाले चौधरी हरिराम थे। चौधरी हरिराम दोबारा दूसरे स्थान पर आए थे और राजेंद्र फिर एक बार एक तरफा जीत गए थे। उसके बाद 1974 में जब छठा राष्ट्रपति चुनाव हुआ, तब congress की तरफ से फखरुद्दीन अली अहमद को उतारा गया। रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक सदस्य और महासचिव अनुभवी त्रिदीप चौधरी संयुक्त विपक्ष के उम्मीदवार थे। उस वक्त भी अहमद आराम से seven lakh sixty five thousand five eighty seven votes के साथ जीत गए थे और चौधरी को मात्र one lakh eighty nine thousand one ninety six votes ही मिले थे। उसके बाद 1987 में आर वेंकटरमन, जो कि वामपंथी दलों के तत्कालीन उपराष्ट्रपति थे और उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर आमने सामने ये दोनों थे। इस चुनाव में वेंकटरमन आसानी से जीत गए थे। वेंकटरमन को seven lakh forty thousand one forty eight votes मिले थे और अय्यर को two lakh eighty one thousand five fifty votes मिले थे। तीसरे स्थान पर बिहार से निर्दलीय प्रत्याशी मिथिलेश कुमार, जिन्हें सिर्फ 2223 वोट मिले थे। रिसेंटली एक तरफा राष्ट्रपति चुनाव में से एक 1997 का चुनाव था, जब के आर नारायण को संयुक्त मोर्चा सरकार में शामिल पार्टियों ने मैदान में उतारा था और उस वक्त मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस और भाजपा ने उनका सपोर्ट किया था। नारायण को नौ लाख छप्पन हजार दो सौ नब्बे वोट्स मिले थे और टी एन शेषन को केवल पचास हजार तीन सौ इकसठ वोट मिले थे और उनकी जमानत जब्त हो गई थी। शेषन को शिवसेना और कुछ निर्दलीय विधायकों का समर्थन था। फिर साल 2002 में कांग्रेस और सभी विपक्षी दलों ने भाजपा के प्रत्याशी apj abdul kalam का समर्थन किया था। कलाम को कुल दस लाख तीस हजार दो सौ पचास वोट मिले थे। उनके सामने थी captain Lakshmi Sehgal. Now she was a revolutionary of the Indian independence movement, an officer of the Indian National Army and the Minister of Women's Affairs in the Azad Hind government. और चुनाव में खड़े होने के बाद उन्हें एक लाख सात हजार तीन सौ छियासठ वोट मिले थे। हालांकि ये भी एक तरफा ही जीत थी, वो भी बहुत ही बड़े स्केल पर। अब समझने वाली बात यह है कि ये राजनीति है और राजनीति में कब क्या हो जाए इसका कोई भरोसा नहीं होता। तो ये वो सारे राष्ट्रपति थे जो कि एक तरफा जीते थे, जिनको वोट डालने के लिए विपक्ष भी उनके फेवर में आ गई थी। ऐसे ही तमाम बड़े विश्लेषणों से अपडेटेड रहने के लिए आपको Uncut को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशी और आप देख रहे थे Uncut.